The Kashmir Files को ऑस्कर नॉमिनेशन मिल चुकी है और आपको बता दें कि जिस तरह से The Kashmir Files एक कंट्रोवर्शियल मूवी मानी जा रही थी, बहुत से लोगों ने इस मूवी पर कंट्रोवर्सी क्रिएट की, क्रिटिसाइज़ किया, लेकिन आज फाइनली ऑस्कर ऑस्कर अवार्ड 2023 के लिए इस मूवी को नॉमिनेशन मिल चुकी है। और आपको बता दें कि इसके साथ ही चार और इंडियन फीचर फिल्म्स को ऑस्कर अवार्ड के लिए नॉमिनेशन मिल चुका है। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि हाल ही में एक इसराइल के फिल्म प्रोड्यूसर ने इसे वल्गर मूवी भी कहा था और इसके बाद भी काफ़ी कंट्रोवर्सी देखने को मिली थी। आपने जम्मू और कश्मीर में भी देखा होगा कि किस तरह से इस मूवी पर जो है वो सियासत गरमाई हुई थी और हर कोई जो है अपने अपने ख्यालात का इजहार कर रहा था, लेकिन कश्मीरी पंडित्स उन्हें साफ तौर पर यह लग रहा था कि जो 1990 में हमारे साथ जुल्म हुए थे वही इस फिल्म में बताया गया है। और आपको बता दें कि अभी तक इस फिल्म की वर्ल्ड वाइड जो अर्निंग हुई है वो तकरीबन 1000 करोड़ के करीब हुई है। और साथ ही साथ अभी अभी जो विवेक अग्निहोत्री का एक बयान सामने आया है, उन्होंने कहा है कि The Kashmir Files को ऑस्कर नॉमिनेशन मिलना उन तमाम क्रिटिसाइज़ करने वालों के मुंह पर एक तमाचा है, क्योंकि लोगों ने बहुत कोशिश की कि इस फिल्म को बदनाम किया जाए, इस मूवी को बदनाम किया जाए, लेकिन आज जब ऑस्कर नॉमिनेशन इस फिल्म को मिली है तो ये उन लोगों के मुंह पर एक तमाचा है। आपको बता दें कि तकरीबन 301 और इंडियन फीचर फिल्म्स थी जिनमें से इन पांच मूवीज़ को अभी ऑस्कर नॉमिनेशन मिली है। अभी ये फाइनल लिस्ट नहीं है, लेकिन 24 जनवरी को जो है वो फाइनल लिस्ट जो है वो तैयार की जाएगी और उसमें बताया जाएगा कि इन पांच फिल्म्स में से किसको ऑस्कर अवार्ड मिलेगा। और 12 मार्च को जो है वो ऑस्कर अवार्ड की सेरेमनी होगी, जिसमें साफ तौर पर ये पता चल जाएगा कि इन पांच मूवीज़ में से किसको ऑस्कर अवार्ड मिला। आपको बता दें कि जिस तरह से ये पांच मूवीज़ हैं, The Kashmir Files, Triple R, Gangubai Kathiawadi, The Kashmir Files, Kantara और इराविन निझल, ये पांच मूवीज़ जो हैं ये 301 फीचर फिल्म्स में से नॉमिनेट की गई हैं फ़िलहाल के लिए। और 24 तारीख को जो है वो फाइनल नॉमिनेशन होगा, जिसमें ये पता चलेगा कि इन पांच मूवीज़ में से किस एक मूवी को ऑस्कर अवार्ड मिलेगा। ऑस्कर अवार्ड तक नॉमिनेशन भी बहुत बड़ी बात है। और जिस तरह से अगर हम कश्मीर फाइल्स की बात करें तो लगातार इस मूवी को लेकर कंट्रोवर्सी हो रही थी और ये कहा जा रहा था कि कश्मीर में जो कश्मीरी पंडित्स और मुसलमानों का भाईचारा था उसे ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। आने वाली जो यंग जनरेशन है उसमें एक किस्म का जहर घोला जा रहा है और इसे कौमी सतह पर भी जो है काफ़ी कंट्रोवर्सी का सामना करना पड़ा, काफ़ी क्रिटिसाइज़ का सामना करना पड़ा। और आज फाइनली ये मूवी यानी The Kashmir Files Oscar award nomination तक पहुंच चुकी है और पांच मूवीज़ जो हैं वो सारी आ, जो है वो नॉमिनेट की गई हैं, जिसमें से The Kashmir Files भी एक है। और साथ ही साथ आपको बता दें कि ट्रिपल आर की अगर बात करें तो ट्रिपल आर मार्च में मार्च 2022 में जो है वो रिलीज़ की गई थी, जिससे 1200 करोड़ जो है वो ग्लोबल बॉक्स ऑफिस में इसने अर्निंग की थी। और इसके साथ साथ ही अगर हम बात करें Gangubai Kathiawadi, Kantara, Iravin Nizhal, ये पांच फिल्म जो है, फीचर फिल्म जो है वो ऑस्कर नॉमिनेशन के लिए जो है वो मुंतखब की गई है। और आपको बता दें कि विवेक अग्निहोत्री का जो बयान सामने आया है उसने साफ तौर पर कहा है कि ऑस्कर The Kashmir Files को ऑस्कर नॉमिनेशन मिलना उन लोगों के मुंह पर एक तमाचा है जो लोग इस मूवी पर क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट कर रहे थे। विवेक अग्निहोत्री का साफ तौर पर कहना है कि मेरे तमाम तर एक्टर्स ने बड़ी ही मेहनत से ये मूवी बनाई है, उनने बड़ी ही मेहनत व लगन से काम किया है और उसी का नतीजा है कि आज ये फिल्म जो है वो ऑस्कर नॉमिनेशन तक पहुंच चुकी है। फिलहाल अब पांच फिल्में जो हैं वो ऑस्कर के लिए नॉमिनेट की गई हैं। 24 जनवरी को जो फाइनल लिस्ट आएगी जिसमें यह बताया जाएगा कि कौन सी फिल्म को ऑस्कर अवार्ड मिलेगा और साथ ही साथ 12 मार्च को जो है वो ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी होगी। इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि कश्मीर फाइल्स भी इंडिया की इन पांच फीचर फिल्म में से एक है जिसको ऑस्कर नॉमिनेशन मिला है। आपकी क्या राय है, आप भी कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए आप बने रहिए Enquirer Today के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।